हेलो दोस्तो मैं हो निलेश और मैं राइस इंसाइट पावर योट्यूब चैनल में आपका स्वागत है अभी अभी वेरी इंपोर्टन नोटिफिकेशन्स रिलीज हुआ है रिगार्डिंग M.Tech Admissions और PhD Admissions इन दी आयाइटी देल्ली आज इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे M.Tech Admissions और PhD Admissions इन दी इंडियन इंस्टिट आफ टेकनलोजी आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको ऐसी अपडेटेड नोटिफिकेशन्स M.Tech, PhD Admissions के रिलेटेड और PSU Job Recruitment के रिलेटेड आपको continuous नोटिफिकेशन्स मिलते रहे तो चलिए देखते हैं टिटेल अडवर्टाइजमेंट नोटिफिकेशन्स के तरह जैसे कि मैंने कहा था अभी Indian Institute of Technology देली का M.Tech और PhD का अड्मिशन नोटिफिकेशन्स आया है वो अप्लिकेशन फॉर्म 15 मार्स से फॉर्म फिल करने के लिए स्टार्ट हुआ है तो आज चलिए अभी अब नोटिफिकेशन पर देखते हैं तो यह शॉर्ट नोटिफिकेशन है पोस्ट ग्रैजुएट और PhD प्रोग्रामस 2021 और 2022 फर्स सेमेस्टर के लिए अभी PhD के लिए यह वेरियस डिपार्टमेंट्स है इसके लिए जो अडिमिशन नोटिफिकेशन ने वाया है आप देख सकते हो अप्लाइड मेकानिक्स, बायो केमिकल इंजिनियरिंग, और बायो टेकनोलोजी, केमिकल, इंजिनियरिंग, केमेस्ट्री, सिविल इंजिनियर इसके लिए अप्लिकेशन आये हैं, तो PhD के लिए यह सारे डिपार्टमेंट्स है, अभी जो सेंटर से, जो की रिसर्ट सेंटर से रहते हैं, वहाँ पे भी वैकन्सीज है, अमरनात अंशेशी खोसला स्कूल आफ इन्फॉर्मेशन टेकनोलोजी, इंट्रडिसिप्लिनर रि इन आप्लिकेशन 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 आ ही वहाँ पर स्ट्रीम से उसके लिए अभी ओपन हुआ है अप्लिक्शन फॉर्म भी मंगाए गए है सो अभी देख सकते हैं आप मैटेरियल साइन्स मेकानिकल इंजिनियारिंग फिजेक्स उसके बाद आप देख सकते हो एनरजी एन एन्वार्मेंटर टेकनालोजी के लिए अभी वहाँ पर मटेक के लिए अधिमिशन हो रहे है अविए आप देख सकते हैं इंटरडिसिप्लिनरी एंटेक जो एंटेक का कोर्स रहता है इंटरडिसिप्लिनरी मीन्स ब्रांचेस विच हैविंग सब ब्रांचेस फ्रॉम दिक और ब्रांचेस तो यहाँ पर एनरजी streams दिये है तो आप MS degree के लिए भी यहाँ पर apply कर सकते हो उसके बाद आप यहाँ पर देखो यहाँ पर उन्होंने note दिया है admission to PhD, Mtech और MS by research can be full-time and part-time basis depending upon the availability of the seats so यह याद रखना है यह because this is very important note because here whatever the PhD admissions and Mtech and MS research admissions will be there like आपका अगर for sponsored और part-time candidate हो इसके लिए भी limited vacancies रहती है और उसके लिए apply करने के लिए आपको minimum experience रहना जरूरी है after the qualifying degree on the date of registration तो अभी देखते हैं masters और design के लिए भी यहाँ पर admission है masters program के लिए तो यह four same का होने वाला है और two year का program रहता है और यह सिर्फ Ft that is full-time candidate के लिए है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं industrial design यह एक ही branch ही जिस पर आप masters of design कर सकते हो उसके बाद MSC है जो की full-time candidate के लिए है MSC in humanities and social science के लिए है यहाँ पर cognitive science एक stream है उसके लिए वो admission है तो आप eligibility देख सकते हो for PhD, Mtech, MS और Masters of Design CGPA is required 6 for general OBC EWS category and CGPA required 5 for SCST candidate on the 10 pointer scale like 60% marks for the open OBC candidate and 55% for the SCST candidate तो आप यह देख सकते हो यह उन्होंने admission दिया है चोला भी देखते है application procedure क्या है submission of application is through online mode only so candidate not required to send any hard copy for the application form and the fee receipt online submission of application form is available on the institute website इस website पर जाके आप यह application fill कर सकते हो यहाँ पर उन्होंने fee structure भी दिया है जो fee रहेगा admission के लिए वो 200 रुपीज रहेगा and for SCST candidate के लिए उनको 50 रुपीज fees pay करना पड़ेगा आप यहाँ पर देख सकते हो यह बहुत ही important है जो कि हर एक research के लिए important रहता है देख सकते हो financial assistance or scholarship available for full time PhD, M.Tech, Masters of Design and Masters of Science that is MS by research और MSC students per detail given information voucher so यह सारा information उन्होंने information voucher में दिया है तो आप देख सकते हो PhD के लिए 31,000 जो stipend होता है वो मिलता है उसके बाद M.Tech और Masters program के लिए आप देख सकते हो 12,400 यह stipend रहता है यसी UST-PWD students admitted to postgraduate program exempted from payment of tuition fee so उनको tuition fee भरने की जरूरत नहीं है so यहाँ पे foreign national are not eligible to apply against this advertisement so आप यहाँ पे देख सकते हो important देख दिया है submission of online applications which will be commence on 15 March 12 लोन say last date for the submission of online application will be 24 April 2021 so आप यह याद रखना this is the last date before that you have to fill the application form so इस advertisement से आप देख सकते हो कि gate का result भी जल्दी से जल्दी आने वाला है और आपने अभी तक इस channel को subscribe नहीं किया है तो please subscribe this channel ताकि आपको ऐसे ही M.Tech PhD प्रोग्राम्स अड्मिशन्स के रिलेटेड आपको अड्डेटेड नोटिफिकेशन्स मिलते रहे